साल 1957 भारतीय सिनेमा के इतिहास का बड़ा सुनहरा और ख़ास साल रहा। इस साल तीन बड़ी फिल्में रिलीज हुईं। कहना चाहिए कि ब्लॉकबस्टर फिल्में रिलीज हुईं, मदर इंडिया, नया दौर और प्यासा। और इसी साल भारतीय सिनेमा को एक नया स्टार भी मिला, shammi kapoor. 1957 में ही नासिर हुसैन की फिल्म तुमसा नहीं देखा भी रिलीज हुई थी और इस फिल्म में shammi kapoor की अदाकारी ने खूब जलवा बिखेरा था। तुमसा नहीं देखा फिल्म से पहले shammi kapoor की कई फिल्में फ्लॉप हुई थी। कहा जाता है कि अपनी फिल्मों की नाकामी से shammi kapoor इतने हताश हो चुके थे कि वो फिल्में छोड़कर असम के चाय बागानों में मैनेजर की नौकरी करने जाने का विचार करने लगे थे। shammi kapoor के घर में बड़े-बड़े एक्टर्स थे। पिता पृथ्वीराज कपूर खुद अभिनय जगत का बहुत बड़ा नाम थे। हालांकि पृथ्वीराज कपूर थिएटर को प्राथमिकता देते थे। shammi kapoor के बड़े भाई raj kapoor ने भी खुद को बहुत कम समय में फिल्म इंडस्ट्री में स्थापित कर लिया था। ऐसे में खुद को साबित करना shammi kapoor के लिए एक बड़ी चुनौती थी। साल 1953 में आई जीवन ज्योति से shammi kapoor का डेब्यू हुआ था। जिस वक्त उन्होंने जीवन ज्योति साइन की थी, यानी साल 1951 में, उसी साल उनके बड़े भाई raj kapoor की फिल्म आवारा रिलीज हुई थी। आवारा भी बहुत बढ़िया चली, लेकिन shammi kapoor नाकामयाबी के भंवर में फंसे रहे, वो भी पूरे चार सालों तक। साल 1955 में उन्होंने एक्ट्रेस गीता बाली से शादी कर ली थी, जो उम्र और करियर के लिहाज से shammi जी की सीनियर थी। ये वो दौर था जब फिल्म इंडस्ट्री में दिलीप कुमार, देवानंद और raj kapoor की तिगड़ी का जोर था। ज़्यादातर फिल्में इन्हीं कलाकारों को ध्यान में रखकर लिखी जाती थी। यही वजह है कि नासिर हुसैन ने भी पहले तुमसा नहीं देखा देवानंद साहब को ऑफर की, लेकिन उन दिनों देव साहब के पास समय नहीं था। इसके बाद नासिर हुसैन ने सुनील दत्त जी को वो फिल्म ऑफर की, मगर उनके पास भी तब डेट्स की कमी थी। तब शशधर मुखर्जी ने नासिर हुसैन को shammi kapoor को तुमसा नहीं देखा में कास्ट करने की सलाह दी। उन्होंने नासिर हुसैन से कहा कि shammi kapoor में मुझे संभावनाएं नजर आती हैं। शशधर मुखर्जी ही तुमसा नहीं देखा फिल्म को प्रोड्यूस कर रहे थे। shammi kapoor जब तुमसा नहीं देखा फिल्म की शूटिंग कर रहे थे तो वो तब भी मन ही मन यही सोच रहे थे कि उन्हें क्या करना चाहिए, फिल्म इंडस्ट्री छोड़ने के बाद वो क्या करेंगे, उन्हें असम के चाय बागानों में नौकरी ही करनी चाहिए या कुछ और काम देखना चाहिए। उन्हें लग रहा था कि फिल्म इंडस्ट्री छोड़ना तो तय ही है। हालांकि पत्नी गीता बाली ने ज़रूर तब उनसे कहा था कि shammi kapoor तुम भी एक दिन बड़े स्टार बनोगे।
गीता बाली की बात सच साबित हुई। तुमसा नहीं देखा कामयाब रही और shammi kapoor को भी स्टार का दर्जा मिल गया। अगले एक दशक तक shammi kapoor का स्टार स्टेटस कायम रहा।